Hello everyone, this is Dr. S K Singh. I have done my MBBS from Lala Azad Medical College. और आज के पर्टिकुलर session में मैं बात करूंगा कि अपने नीट का स्कोर कैसे बूस्ट कर सकते हैं। अगर आप किसी भी मार्क्स में अटक गए हैं, मोस्ट प्रोबेबली 550, 600, तो you have to score better, right? तभी आपका सिलेक्शन नीट में हो पाएगा, अदरवाइज नीट में सिलेक्शन नहीं हो पाएगा, क्योंकि the most probable cut off जो बताया जा रहा है करीब 620 से लेके 650 के बीच में होना चाहिए। तो आपका जो स्कोर है, आपका भी स्कोर करीब 650 ही होना चाहिए। तो इस पर्टिकुलर session में बताऊंगा ऐसे इंपॉर्टेंट टिप्स जिससे आप अपने नीट के स्कोर को बूस्ट कर सकते हैं। कुछ कुछ बेसिक चीज़ों को ध्यान रखना है कि हम क्या करते हैं कि जो गलती को कर देते हैं उस गलती को बार बार दोहराते रहते हैं, दोहराते रहते हैं, और वही जो सीन होगा वो 12 सितंबर को होगा, फिर से वही क्वेश्चन आ जाएगा और उसको भी आप गलत करेंगे। तो आज से ये प्रण कर लीजिए कि अगर कुछ भी क्वेश्चन गलत हो रहा है, कुछ भी क्वेश्चन गलत हो रहा है तो आपको क्या करना है, उस पर ध्यान देना है। उस गलती अगर आप कुछ भी क्वेश्चन में कर रहे हैं, लाइक फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, बायो हो, तो उसको एक सेपरेट नोटबुक पे लिखिए कि ये मेरे से गलती हुई है, इस टॉपिक का ज्ञान मुझे नहीं है, कौन सा फॉर्मूला अप्लाई हो रहा है, कौन सा टॉपिक है, उस टॉपिक को बार बार रिकॉल करिए। तो ये होना बहुत जरूरी है। सेकेंड टिप्स ये है अपने स्कोर को बूस्ट करने का कि आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस करना चाहिए। करीब 10 साल का नीट का पेपर और 10 साल का एम्स का पेपर कम से कम 5 बार करना चाहिए, राइट। और बहुत सारे स्टूडेंट इस वक्त कर भी चुके हैं, ठीक है। तो अपने आप को इवैल्यूएट करना बहुत इंपॉर्टेंट है। नए नए क्वेश्चंस ना ट्राई करके एक ऐसे ऑथेंटिक मॉक टेस्ट देना चाहिए जो कि एग्जाम ओरिएंटेड हो, जो कि एनसीईआरटी पे आधारित हो। इस वक्त ऑनलाइन का जमाना है और बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो इधर उधर भटके हुए हैं और मतलब कि ऐसे ऐसे क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कर रहे हैं जो कभी आया नहीं है, जिसका ताल्लुक हमारे एनसीईआरटी से भी नहीं है और जिसका ताल्लुक जो है नीट से भी नहीं है। तो ऐसे क्वेश्चन को करके आप अपने स्कोर को बूस्ट नहीं कर रहे हैं, आप अपने स्कोर को डिक्रीज कर रहे हैं, अपने टाइम को बर्बाद कर रहे हैं। और याद रखिएगा सिर्फ 20 दिन बचा हुआ है, 15 दिन बचा हुआ है, और इसमें अगर आप टाइम को बर्बाद करेंगे तो समझ सकते हैं कि कितना प्रभाव पड़ेगा आपके नीट के स्कोर पे। तो वैसे ही मॉक टेस्ट करना चाहिए जो एनसीईआरटी पे आधारित हो, जो एनटीए पे आधारित हो, जो नीट के सिलेबस के आधारित हो। तो ऐसे मॉक टेस्ट को सर्च करना बहुत इम्पॉसिबल सा है, बट यस, Unacademy लेके आया है एक बेहतरीन मॉक टेस्ट जो आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है। और ये इसलिए बेहतरीन है क्योंकि Unacademy के एजुकेटर जो टीचर हैं उन्होंने खुद ही सेट किया है। आप समझ सकते हैं जो टीचर खुद से क्वेश्चन बनाएगा तो उसकी ऑथेंटिसिटी बहुत हाई लेवल की होगी, वो एनसीईआरटी पे बेस्ड है और बहुत मजेदार है। मैं आपको दिखाता हूं कि कैसे मजेदार है। तो ये all India mock test series होने वाला है Unacademy की तरफ से और काफी बेहतरीन माना जा रहा है। बहुत सारे स्टूडेंट ने ENROL किया है इस all India mock test series का और आप अपने को आंक सकते हैं कि आप कहां पे स्टैंड कर रहे हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और सबसे बड़ी बात जो हमारे हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट हैं उनके लिए भी बहुत ही बेहतर हुआ है कि हिंदी और इंग्लिश दोनों में हुआ है। और ये देखिए टाइम भी वही रखा गया है जो आपके 12 सितंबर में नीट का है, यानी 2 से 5 में ये टेस्ट होगा और ये फ्री ऑफ कॉस्ट होगा। They are available in Hindi और इंग्लिश मीडियम। और सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप अपने रैंक को प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि मेरा रैंक कैसे आ रहा है, ठीक है। इसका Video Solution मिलेगा हर क्वेश्चन का। अगर कुछ क्वेश्चन गलत कर लेते हैं तो उसका Video Solution मिलेगा, आप उस सॉल्यूशन से देख सकते हैं, समझ सकते हैं, जान सकते हैं और पहचान सकते हैं और अपने गलतियों को एहसास कर सकते हैं। Detailed Test Report मिलेगा, Question level analysis मिलेगा और ये latest NEET UG Pattern पे आधारित है। ये latest UG latest NEET UG Pattern पे आधारित है। आप पेपर और पेन को ले लीजिए और इस टाइम को नोट कर लीजिए। Mock test 1, mock test 2, 3, 4, 5, ये 5 टेस्ट होने वाले हैं। पहला टेस्ट 28 अगस्त को होने वाला है 2 बजे, दूसरा टेस्ट सितंबर 1 को, तीसरा सितंबर 4, चौथा सितंबर 7 और पांचवा लास्ट सितंबर 9, 2 से 5। ENROL कर लीजिए, मेरा कोड लगा लीजिएगा Dr. S K Singh, हर वर्ड कैपिटल लेटर बिना किसी गैप के साथ, तो आप इसे फ्री में ENROL करेंगे। और इसका लिंक मैं अपने टेलीग्राम पे भी पोस्ट कर दूंगा ताकि आप अपने आप को जज कर पाए, पहचान पाए। तो ये तो ये टेस्ट जरूर दीजिएगा। इस टेस्ट के देने के बाद अगर इसमें कुछ सॉल्यूशन में गड़बड़ी हो या कुछ आंसर आपको नहीं आते हो, आप पेपर में लिख लीजिएगा, उसको बार बार रिकॉल करिएगा। तो ये तो दूसरा टिप्स हो गया। तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट टिप्स ये है कि और, और ये मैं लास्ट वाला टिप्स कर रहा हूं कि स्कोर को बूस्ट करने में मदद करेगा। आपको लग रहा है कि यार ये तो लास्ट मिनट है, बट नहीं। तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट टिप्स ये है कि आप जब भी एग्जामिनेशन सेंटर पे जाएं या एक या दो दिन पहले आप किसी से बात मत करिए, अपने दोस्तों से भी बात इवेंट मत करिए, क्योंकि आप अगर बात करेंगे तो आप डाइवर्ट हो जाएंगे। आपके दोस्त को ऑर्गेनिक केमिस्ट्री आता है, अगर आपको नहीं आए या उसने अगर क्वेश्चन पूछ लिया और आपको नहीं आ रहा है तो आप डाइवर्ट हो जाएंगे, आप मायूस हो जाएंगे, आपका मनोबल कम हो जाएगा। तो किसी से बात नहीं करना है, राइट। ये भी स्कोर को बूस्ट करेगा। जी हाँ, जब तक आप अंदर से कॉन्फिडेंट नहीं होंगे आप कैसे बेहतर कर पाएंगे, राइट। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट है। एक और इंपॉर्टेंट टिप्स ये है कि जब भी आप एग्जामिनेशन सेंटर में जाएं या आसपास किसी से कोई भी क्वेश्चन को डिस्कशन नहीं करना है।
बात मानिए, किसी भी क्वेश्चन को डिस्कस नहीं करना है, आपको जो आ रहा है वही प्रोड्यूस करिए। और बहुत बार ऐसे होता है कि कभी टाइम मिल जाए तो पड़ोसी से पूछ लेते हैं कि अरे यार ट्वेंटी फर्स्ट का आंसर बता दे, तो हो सकता है वो ट्वेल्थ पास करके ही आया हो और आप दो साल से तैयारी कर रहे हो, तो आपका लेवल जो है उससे ज्यादा है, आप उस व्यक्ति को कैसे जांच सकते हो। तो जो भी आता है अपनी दम पे दीजिएगा, बेहतर करिएगा और रिलैक्स होकर एग्जाम दीजिएगा। आई एम श्योर कि आप सेलेक्ट होंगे और बेहतर करेंगे। Thank you so much all of you, thank you.